नमस्कार दोस्तों, मैंने पीछे के वीडियो में आपको दिखाए थे कि हिंदी कहानियों में जो हम कोई भी ए, कहानी लगाते हैं, हम उसको आज की वीडियो में ओवरव्यू करके दिखाऊंगा। तो दोस्तों, अगर आपने अभी तक हिंदी कहानियों को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। इसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा या ऊपर आई बटन आ रहा है वहाँ पे भी क्लिक करके आप इस चैनल पे जा सकते हैं और सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो दोस्तों, मैंने अभी रिसेंटली एक वीडियो लगाया था चालाक चोर और लालची आदमी करके, जो कि आप मेरे स्क्रीन पे देख रहे हैं। आज की इस वीडियो में आपको इसके बारे में बताऊंगा कि कौन सा कैरेक्टर और कौन सा लेयर और कौन सा जो बैकग्राउंड है कहां से हमने लिए हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, ये है एनिमेट का सॉफ्टवेयर जिसमें कि मैंने इस कहानी को बनाया हूँ और मैं स्टार्टिंग से आपको दिखाऊंगा कि कैसे हमने इसको क्रिएट किया। आप देख सकते हैं हमारा ये फर्स्ट फ्रेम है। फर्स्ट फ्रेम से हमने कुछ नहीं किया, इसको सिर्फ कैमरा की मदद से इसको जूम किए हैं। और एक यहाँ पे लेयर लगाया हूँ। लेयर जो है ब्लैक कलर का लेयर यहाँ पे लगा हुआ है और ये ब्लैक कलर तभी काम करता है जब आप इसको जो है सिंबल में कन्वर्ट करेंगे। आप देख सकते हैं इसके अंदर हम जाते हैं तो यहाँ पे सिर्फ ब्लैक कलर हमने यूज किए हुए हैं, लेकिन यहाँ पे आने के बाद बाहर जब जाते हैं तो यहाँ पे कुछ जो है ट्रांसपेरेंट किया हुआ। तो आप यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे अगर नन कर देते हैं तो ये बिल्कुल ब्लैक होता है और इसको हम जो है अल्फ़ा कर दिए और यहाँ से इसकी जो ट्रांसपेरेंसी है इसको घटा बढ़ा सकते हैं। तो मैंने इस टाइप से इसको हमने सेट कर दिए हैं। उसके बाद आगे के सीन पे चलते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे क्या होता है दोस्तों कि सूर्य उदय हो रहा है। यहाँ पे देख सकते हैं एक सूर्य है और ये जो है धीरे धीरे रोशनी बढ़ रहा है और येलो कलर बन रहा है। तो इसके लिए हमने क्या किया दोस्तों कि यहाँ पे देखिए दो लेयर है, एक तो ब्लैक वाला लेयर ऑलरेडी यहाँ पे दिया हुआ है, उसके बाद एक यहाँ पे लेयर देख सकते हैं, ये जो है येलो कलर का जो है हम दे रहे हैं। अगर इसके अंदर हम जाते हैं, देखिए ये येलो कलर है और हंड्रेड परसेंट है, लेकिन जब हम बाहर आते हैं तो इसको भी हम सेम तरीके से किए थे काम कि इस पे जो है हम हम दोस्तों ये इस लेयर पे दिखाता हूँ कि किस टाइप से ये जो है येलो को भी हमने यहाँ पे क्रिएट किया। तो हम इस लेयर को लॉक करता हूँ और इसके अंदर जाते हैं। देखिए आप सिंपल येलो कलर है, लेकिन हम बाहर अगर जाते हैं इसके, तो यहाँ पे भी हमने सेम तरह का जो है अप्लाई किया हूँ। लेकिन यहाँ पे क्या हो रहा है कि ये जो येलो कलर है हमने इस पर एडवांस लगाए थे और इसमें देखिए एडवांस लगा के कुछ इस पर सेटिंग कर दिए थे। जैसे मान लीजिए इससे आप इसकी येलो को परसेंटेज घटा बढ़ा सकते हैं, इससे आप जो है डार्क एरिया में या किस तरफ ले जाना चाहते हैं ये क्रिएट कर सकते हैं। देखिए ग्रीन हो जाएगा और यहाँ से जो है इसकी ग्रीन को घटा बढ़ा सकते हैं यहाँ से देखिए। तो इस टाइप से यहाँ से कलर भी मैनेज कर सकते हैं कि आपको कौन सा कलर चाहिए।
उसके बाद मैंने यहाँ पे एक जो है सूरज बनाया था, यहाँ पे देख सकते हैं ये जो सूरज है धीरे धीरे ऊपर की ओर जा रहा है और आगे जाके जो है बाहर चला जाता। इसको मैं अगर इस पे ऑन कर देता हूँ तो आपको पूरा स्क्रीन दिखेगा कि कैसे हमने क्रिएट किए हैं। तो यहाँ से देखिए सूरज वाला जो है इसको हम ऑन करते हैं। यहाँ से मैंने क्या किया, इस सूरज को दो लेयर में हमने क्रिएट किया। इसके अंदर जाते हैं, इसके अंदर जाने के बाद आप देख सकते हैं एक सिंपल सा है और एक यहाँ पे देखिए फेड करके है। तो फेड को कैसे क्रिएट करते हैं वो मैं आपको बताता हूँ। इसके लिए आपको क्या करना है दोस्तों, नॉर्मल सा एक कोई सा भी यहाँ से हम सर्कल लेते हैं। इसको हमको अगर इसमें फेड करना है तो क्या करेंगे, इस पर एफ एट करके सिंबल में कन्वर्ट करते हैं। सिंबल में कन्वर्ट करने के लिए दोस्तों आपको यहाँ से हम हमेशा बताते थे ग्राफिक रखना है, लेकिन जब आपको फेड करना है तो उसको आपको मूवी क्लिप में रखना है। मूवी क्लिप में ओके करते हैं। उसके बाद आपके पास यहाँ पे ऑप्शन आ जाता है, फिल्टर के अंदर जाते हैं तो यहाँ पे जो है एक ब्लर का ऑप्शन आता है, इस पर क्लिक करके आप इसको घटा बढ़ा सकते हैं। देखिए आप इस टाइप से, तो इस टाइप से हमने इस जो है फेड को क्रिएट किया था। अभी मैं इसको यहाँ से डिलीट करता हूँ और एक सिंपल सा लेयर रखा। यहाँ पे हमने कोई भी animation इसमें नहीं लगाया हूँ। उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं। आगे हमने सिर्फ इसको जो है इस पर हम अभी क्लिक कर देते हैं, जो कि बाहर का स्क्रीन ना दिखेगा। और इसमें हमने कोई भी animation नहीं लगा रखा हूँ। यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ जो है कैमरा की मदद से मैं यहाँ पे कैमरा को जूम कर रहा हूँ और सीधे स्क्रीन से बाहर चला रहा हूँ। उसके बाद देखिए यहाँ पे दूसरा सीन आता है और यहाँ से हमने साउंड की शुरू किए थे। यहाँ पे देखिए लगा हुआ है साउंड। अब इस जो यहाँ पे भोला है इसको हमने क्रिएट किए थे और कैरेक्टर को मैंने ऑलरेडी पहले क्रिएट कर चुका था। जो भी animation करना है हमने सिर्फ यहाँ पे कैरेक्टर को लगाया हो और कैमरा की मदद से इसको हमने मूव किए और लेफ्ट राइट भी किए सिर्फ कैमरा की मदद से। तो कैमरा के बारे में मैं आगे की वीडियो में आपको दिखाऊंगा, जो सीरीज चल रहा है उसमें बहुत डिटेल से बताऊंगा कि कैमरा का यूज हम कैसे करते हैं। अब ये सिंपल सा जो है ये कैरेक्टर चल रहा है। फिर मैंने देखिए यहाँ से कट हो गया स्क्रीन, यहाँ पे इसके घर का सीन है और यहाँ पे भी मैंने सिर्फ और सिर्फ कैमरा का ही यूज किया है और इसको जूम इन किया हूँ। और यहाँ पे जब आया देखिए यहाँ पे कट हो रहा, मतलब है कि ये देखिए ये जो है ये गेट के अंदर जा रहा है और जब दूसरा स्क्रीन में है वो गेट के जब इनर हाउस होता है उसमें गेट के अंदर आ रहा है। तो इस टाइप से ये सेट किया गया है। और मैं जो है सीरीज में आपको बताऊंगा कि कैरेक्टर को हम कैसे क्रिएट करते हैं। अब यहाँ पे देखिए सेम स्क्रीन है लेकिन यहाँ पे कैरेक्टर चेंज हो गया, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये लेयर यहाँ से जो है चेंज हो रहा है। इस कैरेक्टर को मैंने यहाँ पे लगाया हूँ।
तो मैं सिर्फ अभी प्रोसेस बता रहा हूँ कैसे हमने क्रिएट किए हैं, बाकी ये कैरेक्टर को मैं आगे के वीडियो में आपको दिखाऊंगा करके। उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं। आगे देखिए यहाँ पे हमने दिखाए थे कि जो चोर है गांव में भटक रहा था, तो हमने गांव का सीन एक लगाया था इस टाइप से, और उसमें मैंने इसको चलते हुए दिखाया और फिर इसको भोला के घर के पास ले गया। जब कार्टून बनाते हैं तो सिर्फ आपको ये ध्यान रखना है कि कौन सा स्क्रीन हमको कहाँ पे कट करना है, और जब उसके वॉइस के अकॉर्डिंग उसको इमेज को सेट करना होता है। उसके बाद यहाँ पे देखिए ये सोच रहा है कि किस टाइप से हमने भोला के घर के अंदर जाना है। फिर ये रिक्वेस्ट करता है भोला से कि हमें एक दिन के लिए रहने दें। तो आप देख सकते हैं अगर मैं इसके बाहर हटा देता हूँ तो ये मेरा पूरा स्क्रीन होता है और कैमरा की मदद से मैं इसको जूम इन जूम आउट करता हूँ। और जब इस पर क्लिक करते हैं तो सिर्फ आपको जितना जो है रेंडर में आएगा वही शो होता है, बाकी ऑफ हो जाता है। उसके बाद देख सकते हैं यहाँ से हमने इसकी जो है चोर को चलते हुए दिखाया था कि ये इसके घर के अंदर जा रहा है, तो मैंने इसको कैमरा की मदद से ही जूम आउट कर रहा हूँ और ये दोनों घर के अंदर आ गया। अब आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे क्या किया, ऊपर देखते हैं तो यहाँ से मैंने स्क्रीन चेंज किया क्योंकि यहाँ पे दो बिस्तर लगाना था, एक चोर के लिए एक भोला के लिए। तो मैंने यहाँ पे स्क्रीन को चेंज किया और एक यहाँ पे बिस्तर लगाया और यहाँ से फिर से मैंने एक ब्लैक बैकग्राउंड लगाया यहाँ से। इस पे हमने वही जो फेड इन कर दिया इसको थोड़ा सा, जो कि रात का सीन दिखाई दे। अब यहाँ पे था कि भोला सोच रहा है तो कुछ बोल नहीं रहा था, आप देख सकते हैं सो रहा है, लेकिन उसका आंख जो है चल रहा है, जिससे लगा कि वो जगा हुआ है। मैंने यहाँ पे देखिए कट किया हूँ सिर्फ कि भोला उठ के जो है देखने गया चोर को, इस टाइप से। यहाँ से एक सीन फिर से मैंने कट किया हूँ, चोर जो है उठ के गया भोला को देखने कि वो सो गया। तो फिर उसने क्या किया, यहाँ से सामान उठाया, इसका जो रुपया था जो भी, और फिर क्या हुआ वो घर के बाहर निकलने लगा, बाहर निकल गया ये। आप देख सकते हैं यहाँ से गेट से बाहर जा रहा है और इसके घर से भी बाहर चला गया। तो इस टाइप से हमने इस कहानी को पूरा क्रिएट किया था। इसमें बेसिकली क्या होता है, कोई भी कैरेक्टर जब बनाते हैं, जो कहानी बनाते हैं, तो पहले उसको कैरेक्टर को ड्रॉ करना होता है और फिर बैकग्राउंड को, और जो है यहाँ पे लाके सभी को प्रॉपर सेट करना पड़ता है आपके जो रिकॉर्ड वॉइस है उसके अकॉर्डिंग। और ज़्यादातर काम जो होता है कैमरे का होता है कि कहाँ पे आपको जूम करके दिखाना है, कहाँ पे जूम इन करके दिखाना है। तो इस टाइप से आपका एक कहानी जो है प्रॉपर तैयार हो जाता है। तो ये था दोस्तों जो हमने अभी जो है हिंदी कहानियाँ पर जो कहानी लगाया था चोर और चालाक आदमी करके, इसके बारे में। तो आशा करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगेगा। अगर दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करें और दोस्तों के साथ शेयर भी करें। अगर दोस्तों मेरे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, जिससे मैं कोई भी आगे वीडियो लेके आऊँ तो उसका अपडेट आपको तुरंत मिल जाए। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए थैंक यू।